सर्दियों के मौसम शुरू होते ही ग्रामीण क्षेत्रों में कारोबारियों ने रुई की धुनाई की मशीनें लगाकर रजाई गद्दा की भराई का काम शुरू कर दिया है। लेकिन इस बार पिछले वर्षों की अपेक्षा काम में कमी दिखाई पड़ रही है। कुछ कारोबारी इसकी वजह लॉकडाउन में बड़ी बेरोजगारी को मान रहे हैं, तो कुछ का मानना है कि बदलते समय के चलते अब लोग गर्म कंबलों का ज्यादा उपयोग कर रहे हैं। प्रयागराज जिले के करछना में रुई कारोबारी इरफान का कहना है कि उनका ये पुश्तैनी काम है। उनसे पहले उनके पिता भी रुई धुनाई व रजाई गद्दा भराई का कारोबार करते थे। नवरात्र पर्व के बाद काम शुरू हो जाता है। पिछले चार वर्षों से रुई के रेट लगभग बराबर हैं। वो प्रयागराज शहर से गांठें मंगवाते हैं, जिसमें कांबर सत्तर रुपये, फाइबर सौ रुपये, दोयम एक सौ बीस व अच्छी किस्म की रुई का मूल्य एक सौ पचास रुपये है। ये रेट काफ़ी सालों से एक जैसा है। सिर्फ कारीगरों की मजदूरी में बढ़ोतरी हुई है। लेकिन जहां पहले रजाई भराने के लिए दर्जनों लोग आते थे, वहीं अब रोजाना 10 से 15 रजाई गद्दे की भराई के लिए आ रहे हैं। कारोबारी इसका कारण बड़ी बेरोजगारी को मान रहे हैं। वहीं दो से चार रजाई गद्दे भी भरने के लिए आते हैं। इनमें धागा डालने वाले लेबर को भी रोजाना ढाई सौ से तीन सौ रुपए की मजदूरी मिल जाती है, लेकिन काम में कमी आने की वजह से इस पर भी प्रभाव पड़ा है।
नहीं भाई, इस बार धंधा कुछ नहीं है, आधा से भी कम है इस बार। आदमी के पास पैसा ही नहीं है, जब व्यवसाय नहीं है तो मतलब धंधा क्या रजाई भरवाएंगे और और कोई काम क्या करवाएंगे। जब धंधा है, रजाई गद्दा काम है, टेंट का काम है, मतलब कुछ नहीं है। अगले बार हम लोग करीब सौ डेढ़ सौ रजाई भरवा लेते थे पन आदमी, इस बार पचास भी नहीं भरवा रहे हैं।
कोरोना काल का असर पड़ा हुआ है।
बहुत बहुत ज़्यादा असर है कोरोना काल का। सरकारें पता नहीं क्या कर रही है, समझ में नहीं आ रहा है। व्यवसाय कोई देख नहीं रहे, सिर्फ महंगाई बढ़ रही है, हर चीज़ हर चीज़ में महंगाई है।
लॉकडाउन से ज्यादातर ग्रामीण व मध्यम वर्ग के लोगों से काम छिन गया है, तो वहीं करछना ग्रामीण क्षेत्र के लोगों का भी रुझान रजाई कंबल की ऑनलाइन खरीदारी की तरफ बढ़ा है। मध्य वर्ग के लोगों के लिए भी रजाई भरने की झंझट से बाजार में कंबल की खरीदारी उन्हें आसान लग रही है। प्रयागराज से Sunil Yadav की रिपोर्ट।